नारी आचल में पले है टूमर घातक रोग के, धिरे धिरे कस्ते जाते रेशे दारू रोग के, इनके सम्केतों के भी हमें परख्षणी चाहिए, कैंसर बढ़ने के पहले हमें समझना चाहिए, सुदरना चाहिए. हमारे दर्शुकों को ब्रेस कैंसर की जानकारी देनी के लिए, हमारे सुद्यों मुपसीत है, परत पड़ा की जाने मानी स्पीरो अधर्णिया, डॉक्तर सौगनेगाड़ोनी और मैं पत्रटार डॉक्तर मंगरवाजी, वेल्कम माडम, माडम हमारे दर्शुक जानना चाहते ह अधर्ड खानगे हिने, डेस्न गर्सरुक किया है, क्या खुद इसका परिक्षन कर सकते हैं और इसका निगांत्रे से होता है स्थन मेंगाड़ का होना, साहां में बगन में भी गाड़ होना स्थन का अकार बदलना, बार में नीपल का अंदर जाना, कभी-कभी नीपल से डिश्चार्ज होना, कभी संत्रे के चिलके के जैसी स्किन स्टन के उपर के दिखना शुरू हो जाना, यह शुरू के प्रातनी क्लक्षाद होते हैं संके अजर के. 20 साल की उमर के बाद, रेग्यूलर्ली अपना फ्लाट हैंड से सं की जाज करना जरूरी है, आका रखना सं का बदलता है क्या वो देखना जरूरी है, और अगर गठान लगती है, तो फिट तुरन डॉक्टर को बताना चाहिए. 45 साल की उमर के बाद में हर साथ मैमोग्राफी करके देखना चाहिए, चौपन साल की उमर के बाद में हर दो साल में मैमोग्राफी करना चाहिए, अगर मैमोग्राफी उसके बाद में एफनेसी करते हैं, अगर गठान दिखे तो पाली निकाल कर उसकी जाज करते हैं, उसके इसके जोखी कारत क्या है वाया इसके अनुवशिकता एक बात है इसमें जीन म्यूटेशन होते हैं बाद में मोटा पा, अल्कोहॉल लेना ज्यादा दिन तब के पास साल से ज्यादा अगर गर्वजिरो तर गोलिया ली जाती है या कभी रजोनी उरुप्ती के बाद में हामु कराया स्टन के स्टेजिस क्या है और उसका ट्रीक्मेंट प्लान कैसे होता है दिखे स्टन का जो कैंसर है जो गांठ है तो उसका साइज बाद में लिंफौड इंवाल्मेंट उसके बाद में शरीर में और कहीं स्प्रेड है क्या यह सब जानना जरूरी है स्टेजिं के नजन का रहे ध्यान, कस्रस्ते शरीर बनाए स्पूर्तिवान, शादी की उम्र का रहे भान, एक्सक्लिजू छे महा तक करे स्तन पान, सुख शांती और आनंद से बने गुनवान, दारू ना बनने दे पार्टी की शान, ब्रेस्ट में छोटी सी छोटी कुछ भी तकलिप हो त तभी तो हम बचेंगे कुछ हर्ट तक और बनेंगे भाग्या।